Hello friends, welcome to career study, online coaching नसीर जंद आपका फिर से एक बार सौगत है, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CDS के math section में terminating and non-terminating concept की, तो ये question जो है आपके पास CDS के exam में fix है कि आएगा, तो यहाँ पर आपको करना क्या होता है, कि जब भी आपको इस तरह का question आ जाए, तो आपको ये अगर तो हमारे पास कोई rational number है, P, Y, Q की form में, ठीक है, और हमने nominator को denominator से, यान कि P को हमने Q से divide किया, और किसी specific part पर जाकर हमारा remainder 0 आ गया, ठीक है, यान कि वो system जो है, वो खतम हो गया वहाँ पर, वो properly divide हो रहा है, तो उसको बोलते है terminating, और अगर remainder 0 नहीं आता है, बलकि कि इसी point पर जाकर क्या हुआ कि remainder जो है, वो repeat होना start हो गया, तो उसको मूलते है non-terminating, चीक है, तो solve कैसे करना है इस तरह के questions को, अगर आप proper पूरा solve करने लगेंगे, तो time जो है उसमें, बहुत ज़्यादा लगता है, तो इसका easily trick है, करना क्या है, आपको मालव, आपको कोई question आता है, PY की form में आपके पास कोई rational number दिया हुआ है, और पूछा है कि जो आपका ये number system है, decimal system है, वो terminating है या non-terminating, तो आपको क्या करना है, आपको क्यो के factors बनाने है, ठीक है, क्यो के factors बनाएंगे, अगर क्यो के factors में सिर्फ 2 और 5 आ रहा है, ठीक है, only 2 आएगा, तब भी ठीक है, only 5 आएगा, तब भी ठीक है, ये दोनों आएगे, तब भी ठीक है, तब भी हमारा जो system होगा, decimal system होगा, वो terminating होगा, ठीक है, इस condition में क्या होगा, terminating हो जाएगा ये, अगर तो हमारे पास 2 और 5 आ रहे हैं, लेकिन अगर हमने क्यो के factors बनाएं, ठीक है, क्यो के जो terminating नहीं होगा, वो होगा non-terminating, ठीक है, अब कुछ examples लेते हैं, इस चीज को समझने के लिए, मालो आपके पास question आया है, 3 upon 20, तो हमने क्या करना है, हमने simply 20 के factor, जो हमारा nominator है, nominator को हम छोड़ देंगे, denominator को लेंगे, denominator के factor बनाएंगे, 2 से आजागा 10, फिर 2 से आजागा 5, तो इसको हम क्या लिख सकते है, 3 upon 2 raised to power 2 into 5 raised to power 1, अब हमारे पास क्या है, 2 और 5 के लावा इसके factor में कुछ और नहीं है, तो अगर कोई और नहीं है, तो ये किस तरह का है, ये है terminating, ठीक है, terminating form में आ गया है, अगर कुछ और होता, तो हम लिखते है इसको कि ये non-terminating है, जै एक और example लेते हैं, अगर हमारे पास है 43 upon 343, तो 343 को हम divide करेंगे 7 से 7, 4 and 9, फिर 7 से करेंगे 7, 7, 7, तो हम देख सकते हैं, यहाँ पर factor में क्या है, factor में हमारे पास सिर्फ 7 आ रहा है, यानि कि 7 आ गया, main point ये है कि 2 और 5 के लावा कुछ और आ गया, तो ये किस तरह का है, ये है हमारे पास non-terminating, ठीक है, simple सा concept है बिलकुल, अब next देखते है, अगर हमारे पास question है, 93 upon, 93 upon 1600, ठीक है, तो हम ही क्या करना है, हमें 1600 के factor बनाने है, 1600 के factor बनाएंगे, 2 से आ जाएगा 800, फिर 2 से करेंगे, 2 से आ जाएगा 400, and then फिर 2 से 200, then फिर 2 से आ जाएगा 100, and 2 से 50, 2 से 25, and फिर 5 से आ जाएगा 5, and last में 5 से 1 आ जाएगा, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास इसके factors में, denominator के factors में, सिर्फ 2 आ रहा है, और 5 आ रहा है, इसको हम क्या बोलेंगे कि ये क्या है, ये terminating, ये बिलकुल, simple सा concept है, terminating and non-terminating का, अब कुछ और example लेते हैं, जै 3 आपक 30 है, तो ये terminating होगा, ये non-terminating तो 30 को हम डिवाइड ही कर लेंगे, 2 से करेंगे 15 आएगा, फिर ये 3 से जाएगा, 5 आजाएगा, 5 से करेंगे 1 आ जाएगा, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि 2 तो है, 5 भी है, लेकिन उनके इलावा 3 भी आ गया इसमें, तो जब 3 आ तो ये किस तरह का हो गया, non-terminating, ठीक है, ये non-terminating form का हो गया, अब next देखते हैं, एक और देखते हैं हम question जैसे इस तरह का, अगर हमारे बास question है, 25 अपॉन, 25 अपॉन, 25 अपॉन, 5, 1, 2, ठीक है, 5, 1, 2 है, तो 5, 1, 2 के factor बनाएगे, 5, 1, 2 के factor बनेगे, 2 से करेंगे, 2, 2, 5, 5, and 6, 2 से करेंगे, 1, 2, 8, 2 से करेंगे, 64, फिर 2 से करेंगे, 32, 2 से 16, 2 से 8, and 2 से 4, 2 से 2, 2 से 1, इसमें हमारे पास 2 factor है, उसके इलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है, हम अगर इसको जहान से देखें, तो 5, 1, 2, 500, and 12 लाव के factors में सिर्फ 2 आ रहा है, तो अगर 2 आ रहा है, तो यह क्या है, यह terminating है, ठीक है, यह terminating form में है, कि या तो 2 आ जाए, या 5 आ जाए, या 2 और 5 दोनों आ जाए, इनके अलावा कुछ और आ गया, factors में, तो वो हमारे पास non-terminating होगा, अब एक और example लेते हैं, जैसे गर हमारे पास question है, last time आया हुआ था, 16 upon 7, ठीक है, 16 upon 7 है, तो अब ऐसे ही पता लग रहा है, 7 है, तो यह non-terminating है, और 17 upon 8, ठीक है, 17 upon 8 है, तो 8 के factor क्या होते हैं, 2, 4, 2, 2, 2, 1, ठीक है, 2 into 2 into 2, तो सिर्फ 2 आ रहा है, यह क्या है, यह terminating है, तो बस simple सी बात है, अगर आपके पास denominator में, यानि कि PY क्यो की form में जो भी है, उसमें क्यो में पास जो factors आ रहे हैं, वो 2 and 5 की terms में आ रहे हैं, सिर्फ उसमें 2 है, 5 है, यह 2 and 5 दोनों है, तो वो क्या होगा, वो terminating होगा, अगर उसमें 2, 5 के अलावा, plus something extra आ गया, कुछ भी और आ गया, तब वो non-terminating है, तो यह concept था आपका, terminal and non-terminal का, I hope कि यह बिल्कुल clear हो गया होग आपको, काफी easy है, तो next time मिलते हैं, next topic के साथ, thank you.